आप सुन रहे हैं गौरा पंत शिवानी जी का लिखा हुआ एक प्रसिद्ध उपन्यास कालिंदी। आज सुनिए कालिंदी का अंतिम भाग सात। भूतलीय वैभिन्न, बंजर भूमि जमीन, दुर्गम चट्टानों का प्राकृतिक अवरोध और प्रकृति के नित्य बदलते तेवर। कभी भरभरा कर पूरा पहाड़ी गिर गया और कभी बर्फ का खिसकता एवलांश खेत के खेत धरा में धंसा गया। फिर भी कुमाऊनियों के अदम्य साहस, लगन और संयम के मूर्तिमान स्वरूप थे पिरी ममा। चौबीसों घंटे होठों पर लगी हंसी, आत्मविश्वास से दमकता चेहरा। उन्हें देख कालिंदी के जी में आ रहा था कि वो कुछ दिन उन्हीं के पास रहकर जीवन पर्यंत अनवरत परिश्रम करने का कठिन पाठ सीख कर कंठस्थ कर ले। सारा दिन वे अपनी सीढ़ी नुमा खेतों में जुटे रहते। न उनके पास सिंचाई के साधन थे, न निरंतर ढह रही दीवारों की मरम्मत का ही बाहुबल। फिर भी उनकी दंतहीन हंसी में कितना स्नेह था, कितनी सरलता, जड़ी बूटियों की उन्हें पहचान थी। अरे तू तो ठहरी बिलैती डॉक्टरनी और हम निपट देहाती अनाड़ी वैद्य, वे उससे कहते, पर दूर दूर से उनके मरीज उनसे दवा लेने आते थे। दवा लेने उन्हें कभी बाजार नहीं जाना पड़ता। रीठा, हरड़, पिपरमेंट, मुरैठी, आंवला, मूसाकंद, वासा, दारू हल्दी, गुल्म, वनफशा, पाषाण भेद, जटामासी, रतनजोत, कर्णफूल जैसी बहुमूल्य जड़ी बूटियों का उनके पास अशेष भंडार था। तीन ही दिनों में उन्होंने कालिंदी को कितने ही नुस्खे थमा दिए थे। एक दिन वो गोद में ही प्लेट रख नाश्ता करने लगी तो उन्होंने उसे डपट दिया, कैसी डॉक्टरनी है रितु, गोद में भक्ष्य पदार्थ रखकर खा रही है। क्यों? वो हंसी, इसे भी तुम्हारा शास्त्र मना करता है क्या मामा? पिरी मामा का चेहरा गंभीर हो गया। आनंदी भांजी का हंसी हंसी में पूछा गया वो प्रश्न उन्हें अच्छा नहीं लगा। हंसी की बात नहीं है भांजी, यही सब तो हमें धरातल में धसाया जा रहा है। तब सुन चेड़ी, गोद में रखकर शैया पर लेटकर कभी खाना नहीं खाना चाहिए। यही नहीं, मुर्शु, दुर्जन, पतित, शत्रु, वेश्या, धूर्त और वैश्य का अन्न भी ग्रहण नहीं करना चाहिए। हाय राम, सुन रही हो मामी, इसका मतलब हमें बड़े और छोटे मामा के घर का खाना भी नहीं खाना चाहिए। चुप कर, शीला ने हंसकर उसे डांट दिया। पिरी मामा जोशी वैद्यू के नाम से ही प्रख्यात थे। वैसे तो हर मर्ज की दवा उनके पास रहती थी, पर वे कुष्ठ रोग के ही स्पेशलिस्ट माने जाते थे। नेपाल, काली कुम्मू, गर्ब्यांग घाटी के प्रत्येक रविवार को उनके यहाँ असंख्य कुष्ठ रोगी एकत्रित हो जाते। एक प्रकार से कुमाऊं के बाबा आमटे थे वे। ऐसे सिद्ध चिकित्सक जिनका व्यक्तित्व ही उस पर्वतीय नदी का सा था जो अपना सर्वस्व लुटाकर घने वन अरण्यों के बीच गांव-गांव को सींचती, गुमनाम बहती गुमनाम ही खो जाती है। समाज द्वारा बहिष्कृत अपने उन मरीजों को वे एक कतार में बिठा सूर्य को अर्घ्य दिलवाते और फिर आदित्य आराधना में संवेद स्वर गूंजने लगते। नमः पूर्वाय गिर्ये पश्चिमा याद्रये नमः, ज्योतिर्गणना नाम पतये विनाधिपतये नमः। जयाय जय भद्राय हर्यश्वाय नमो नमः। नमो नमः सहस्रांशो आदित्याय नमो नमः। वैसे तो वैद्यक उनका कुल क्रमागत व्यवसाय था, किंतु उन्होंने इसे कभी व्यवसाय नहीं बनाया। आपको डर नहीं लगता पेरी मामा? मुझे तो आपके ये सब मरीज पॉजिटिव केस लग रहे हैं, कालिंदी ने पूछ दिया था। डर कैसा? दंतहीन हंसी से उनकी झुर्रियाँ उद्भासित हो उठी थीं। ये रोग होने वाला हो तो भगवान को भी नहीं छोड़ता। जानती है भांजी, परम प्रतापी भगवान कृष्ण के पुत्र सांब को भी यही रोग हो गया था और उन्होंने उसे छुटकारा दिलाने शाकद्वीप से मग ब्राह्मणों को बुलाया था, क्योंकि वे ही सूर्य पूजा के अधिकारी थे। सूर्य पूजा ही इस चिकित्सा का एक महत्वपूर्ण अंग है। ये शरीर को कुत्सित बनाता है, इसी से इसे कुष्ठ कहा गया है, पर शरीर से अधिक कुत्सित बना देता है बेचारे रोगी के मन को। मामा, अब तो इसकी एक से एक बढ़िया औषधि निकल आई है, कहिए तो आपको भेज दूं? नहीं चेली, मैंने आज तक अपने ही औषधियों से कितने ही कुष्ठ रोगियों को ठीक किया है। पुष्य नक्षत्र में इन जंगलों से ही ढूंढ ढूंढ कर बटोर लाता हूँ। कैसी जड़ी बूटियाँ देते हैं मामा? वे हंसे। ऐसी मृत्युंजयी औषधियाँ जो तुम्हें ढूंढने पर भी तुम्हारी अंग्रेजी डॉक्टरी पोथी में नहीं मिलेगी। सुनेगी? तब सुन, लौ, तुर्वक, मल्लातक, बाकुची, गुग्गुल और चित्रक, और फिर मणिभद्र वटक योग का विधान, यानी रोगियों को एक एक पक्ष पर वमन, एक एक महीने में विरेचन और तीन तीन दिन पर शिरोविरेचन, फिर छः छः महीने पर रक्तमोक्षण। इनमें से सबसे हृष्ट रोगी तुझे दिखे वही है गजय सिंह। कभी पहाड़ से कूदकर आत्महत्या करने जा रहा था, हाथ पैरों की उंगलियां झड़ चुकी थीं, घावों से मवाद रिश्ता था। बहू बेटों ने गांव के नियमानुसार बारह पत्थर दूर फेंक दिए। मैं ही उसे अपने साथ ले आया, पूरे दो साल इलाज किया और अब तू देख ही रही है। मैं इसे अब कभी कभी चिढ़ाता हूँ। अन्यार कुठैड़ी तितिर मानसो बुढ़ गजय सिंह जुग मलाशो। अर्थात अंधेरी कोठरी में अब भीतर तीतर बोलने लगा है और बूढ़ा गजय सिंह फिर मूछें ऐंठने लगा है। पूरे आठ मील की तीखी चढ़ाई पार कर हर रविवार को चला आता है। तुम्हारे आने की खबर मिली तो गांव चला आया। वैसे मेरे यहाँ के पालतू कुत्ते सा पड़ा रहता है, देख तो रही है, इतना अनाज होता है कौन खाए, हम दो ही तो खाने वाले हैं, जो बचता है वो इन्हीं मरीजों में बांट देता हूँ। कालिंदी को लगा शास्त्रकारों ने इस भूमि को सर्वलोक की उपमा व्यर्थ ही नहीं दी है। ये पर्वतराज समस्त देवताओं का निवास स्थान ही नहीं, पिरी ममा जैसे सिद्ध जनों की तपोभूमि भी है। आप क्या हमेशा खद्दरी पहनते हैं मामा? अरे पगली, हमारे पहाड़ में भी कभी एक कहावत थी कि पहाड़ का तो बल्द मतलब बैल भी कांग्रेसी होता है। मैं भी उसी युग का हूँ। ये कपड़े मैं खुद काटता हूँ। गजुआ फिर चनौंदा आश्रम में कता सूत पहुँचा आता है और सरला बहन बेचारी बिनवा देती है।
ब्राह्म मुहूर्त में सबसे पहले उठ मामा नौले से पानी ला, चाय बना, सबके सिरहाने एक एक गिलास गर्म चाय रख जाते और फिर स्वयं कब खेतों में निकल जाते कोई जान भी नहीं पाता। फिर खेतों में ही उनके सुरीले कंठ की आवाज़ हवा के साथ साथ तिरती ऊपर चली आती। बण गांधी सिपाही रहटा कांतुला, देश का लीजिया हम मरी मेंदुला। अर्थात हम गांधी के सिपाही बन सूत कातेंगे, देश के लिए हम मर मिटेंगे। चार दिन न जाने कब और कैसे चुटकियों में बीत गए थे। दूसरे दिन तड़के ही उन्हें बस पकड़नी थी। प्री ममा ने अपने पेड़ों से नाशपाती, सेब, आलू बुखारे की बड़ी सी टोकरी तैयार कर दी थी और डॉक्टरनी भांजी के लिए कुछ अचूक जड़ी बूटियाँ। आज अम्मा की ननिहाल में उसकी आखिरी सांझ थी। इस स्नेही संत को शायद वो फिर कभी नहीं देख पाएगी। बिस्तरे के नाम पर मामा के पास एक मोटा पहाड़ी थुलमा था, जिसे वे आधा बिछा आधा ओढ़ लिया करते थे। मामा, ये आपके लिए छोड़े जा रही हूँ। वो उन्हें अपना स्लीपिंग बैग थमाने लगी तो वे जोर से हंस पड़े। लो सुन रही हो अन्ना, मेरे लिए अपना विलायती थैला छोड़े जा रही है। भागवंती, हमारे यहाँ तो मरने पर ही ऐसे बंद थैले में सोते हैं, प्राण रहते नहीं। पर मुझे अब क्या चाहिए ओढ़ना बिछौना, सुना नहीं तूने? अलमोड़ियक पंछाण ढुंगौक दिशाण। अर्थात अल्मोड़े की तो पहचान ही यही है, पत्थर के बिछौने पर सोना पसंद करते हैं हम। चल तुझे अपना बनाया घट दिखा लाऊं। मामा के साथ वो सुनहली पिरुल घास पर स्केट सा करती चली जा रही थी। ये था स्वयं प्रकृति का बनाया एस्केलेटर। एक कदम रखो और सर से नीचे पहुंच जाओ। ना जाने कौन सी अनामा वेगवती नदी थी वो। पहाड़ की नदियों के नाम नहीं होते री। पूछने पर मामा ने बताया, बस गाड़ कहते हैं। कोई कोसी की गाड़ है, कोई सुवाल की, तो कोई अलकनंदा की। उसी तीव्र धार को बड़े कौशल से बांध मामा ने सारे गांव के लिए आटा पीसने की चक्की बना दी थी। आटा पिसाने आई चार पांच लाल लाल गालों वाली गोरी बालिकाएं ना जाने कौन सा खेल खेलने में मस्त थीं। एक दूसरे की मुट्ठियों पर मुट्ठियां साधे नन्हा कुतुब मीनार बनाए वो जोर जोर से गा रही थीं। उड़ कुची मुरकुची दैण दुहा उच्ची, लैया कैंची पित्तल ऐची, चौराक नानतिन कसकस छूनी, वृंदावन में व्यूर खेलनी। ओड़ मोड़ देड़ो हाथी टसके फुसके फासके। और फिर उनकी उन्मुक्त निर्दोष हंसी से पूरा जंगल गूंज उठा था। कालिंदी को सहसा अपना बचपन याद हुआ आया। उसे दोनों घुटनों पर बिठा बड़ा मामा स्वयं लेट कैसी कैसी पेंगों में झुला झुला कर गाता था। घुघुती बासूती माम का छो, मालकोटी के त्यालो, दूध भाती को खा लो, तू खाली भाते की तौली घुर्र घुर्र। और फिर वो पटाख से बिस्तर पर पटक देता। आज कहाँ खो गया वो स्नेही बड़ा मामा। कालिंदी, देवेंद्र, अन्नपूर्णा, शीला सबने प्री मामा से एक एक स्वर में अपने साथ अल्मोड़ा चलने का आग्रह किया था। आप एक बार तो चलकर देखिए, यहाँ अकेले पड़े हैं, ना आपका इलाज ही हो पा रहा है, ना कोई देखने वाला ही है। वहाँ आपको अच्छे डॉक्टर को दिखा आपकी आँख का ऑपरेशन करा दें, फिर ना हो आप लौट आइएगा, मैं पहुँचा दूंगा आपको।
नहीं रे देवी, उन्होंने रुंधे गले से कहा, तूने कह दिया इतना ही बहुत है। कौन पूछता है आजकल ममेरे भाइयों को? पर देख, आज तक पुरखों की थाती नहीं छोड़ी, आज कैसे छोड़ दूं? बस चली तो खिड़की से सिर निकाले कालिंदी तब तक हाथ हिलाती रही जब तक वो सीख सी देह एकदम से विलुप्त नहीं हो गई। घर लौटकर कालिंदी को सहसा अपना जीवन व्यर्थ लगने लगा था। मामा के जिस सरल निस्वार्थ चिकित्सक के रूप को वो देख आई थी, उसके बाद उसे अपनी डॉक्टरी डिग्री डंक देने लगी थी। क्या वो भी अपने रोगियों की ऐसी निस्वार्थ सेवा कर पाएगी? छुट्टियां लगभग शेष होने को थीं। अल्मोड़ा भी कैसा विचित्र शहर है, वो सोच रही थी। जब उससे दूर रहो तो वो चुंबक सा खींचने लगता है और वहाँ कुछ दिन रहने के बाद वो अपने उबाऊपन से स्वयं ही अपने पाहुनों को उबाने लगता है। उसे भी अब अल्मोड़ा से भागने की ऐसी छटपटाहट होने लगी थी। मामा, छुट्टी के तो अभी पंद्रह दिन और बचे हैं, उसने एक दिन साहस कर देवेंद्र से कह ही दिया। इतना घूम भी चुकी हूँ, सोच रही हूँ कुछ पहले ही लौट जाऊँ। क्यों इतने ही दिनों में उब गई? अभी वहाँ बेहद गर्मी है चढ़ी, अभी से जाकर क्या करेगी? मन उब रहा है तो चल थोड़े दिन नैनीताल भीमताल घूम आए। पूरा उत्तराखंड तो घुमा चुके हो मामा, मैं अब बहुत थक गई हूँ। दिल्ली में एक दो काम भी पड़े हैं। मैंने तो तुझे किसी काम के लिए नहीं रोका चढ़ी, आज भी नहीं रोकूंगा। तू जाना ही चाहती है तो चली जा, पर वसंत की तबीयत इधर तेरे इलाज से सुधर रही है, उसका सहारा टूट जाएगा। बेचारे वसंत मामा, लाल मामी की मौत ने उन्हें एकदम ही तोड़ दिया था। उस पर स्वयं उन्होंने भी हाथ पैर छोड़ दिए थे। जीने की कोई इच्छा ही नहीं रह गई थी उन्हें। क्यों लगा रही है ये सुइयां पगली? मैं अब जीकर क्या करूँगा, किसके लिए जीऊँ, तू ही बता। वे कहते, कैसी बातें कर रहे हैं मामा, आप ही तो कह रहे थे पिंटू दा ने लिखा है कि वो आपको देखने आ रहा है और आपको यहाँ अकेले रहने नहीं देगा, साथ ले जाएगा। तेरी भी बातें चढ़ी। वे ऐसे हंसे जैसे दबी सिसकी घुटक रहे हों। माँ उसका नाम लेती लेती चली गई। लिखा तो उसने तब भी था कि वो माँ को देखने आ रहा है। आया? पर इस बार उनका निर्मोही बेटा सचमुच ही एक दिन बिना कोई खबर दिए अचानक आ गया। कालिंदी सुई लगाकर मुड़ी ही थी कि देखा द्वार पर हंसता दंदनाता पिंटूदा खड़ा है। वही लजीली खिसियाई सी हंसी और वैसा ही किसी निर्दोष किशोर का सा चेहरा। उसने हाथ का सूटकेस नीचे रख पिता के पैर छूकर फिर कालिंदी की ओर मुड़ा। वाह, तुम भी यहीं हो चढ़ी? मैंने तो कभी सोचा भी नहीं था कि तुम यहीं होगी। उसकी तृषार्त आंखें कालिंदी के सलोने चेहरे पर ऐसे गड़ गईं कि वो अपनी दृष्टि हटा ही नहीं पा रहा था। कैसी तबीयत है बाबू? फिर उसने अपने पिता के सिरहाने बैठ उनकी क्षीण कलाई थाम ली। वसंत ने मुंह फेर लिया। वर्षों के उपालंब कंठ में गहवर बन अटक गए। उनकी ये चुप्पी सहसा पिंटू को भी गूंगा बना गई। आप बहुत नाराज हैं ना बाबू? फिर वो खिसियाए स्वर में स्वयं ही कैफियत देने लगा। कैसे बताऊं आपको, माँ की हालत की खबर पाकर भी तब आना मेरे लिए असंभव था।
वसंत फिर भी कुछ नहीं बोले। अप्रस्तुत कालिंदी सिरिंज बंद कर जाने को उद्यत हुई। पिता पुत्र के इस मनोमालिन्य के बीच उसे अपनी अनावश्यक उपस्थिति असह्य लग रही थी। मैं चलूं वसंत मामा, अम्मा खाने को रुकी होंगी। नहीं चढ़ी। वसंत मामा का कठोर अस्वाभाविक कंठ स्वर चाबुक सा उसकी पीठ पर पड़ा। इसे भी अपने साथ लेती जा, यहाँ तो चूल्हा जलाने वाला भी अब कोई नहीं रहा। कह दे इससे नहा धोकर वहीं खा आए। तेरी माँ रोज़ तो मेरा खाना भेजती है, कल से दो रोटी इसके लिए भी भेज दिया करेगी। फिर उन्होंने चादर से मुंह ढांप लिया। ठीक ही तो कह रहे हैं मामा, चलो पिंटू दा, अपना सूटकेस उठा लो, खाना खाकर लौट आना। कालिंदी को पिंटू का सूखा उतरा चेहरा देखकर तरस भी आ रहा था। एक तो इतने वर्षों बाद इतनी लंबी यात्रा पूरी कर घर लौटा और वहाँ भी ऐसा स्वागत। न जाने बेचारी की इस घर में दबी कितनी स्मृतियाँ होंगी, न जाने कैसी व्यवस्था रही होगी उसकी। उस पर रुग्ण पिता को ऐसे असहाय पड़ा देख उसके दिल पर क्या बीत रही होगी। चलो उठो पिंटू दा, क्या सोच रहे हो? रोज वसंत मामा का खाना लाने की ड्यूटी मेरी थी, आज से तुम्हारी, समझे? उसने हंसकर हठात बोझिल बन उठी मनहूसियत को हटाने की व्यर्थ चेष्टा की, पर पिंटू का खिसियाया चेहरा पूर्ववत लटका ही रहा। मैं यहीं रहूँगा चढ़ी, तुम जाओ। वो कुर्सी खींचकर बैठ गया। कालिंदी ने घर पर जाकर खबर कर दी तो देवेंद्र भागे भागे आए और ज़बरदस्ती उसे अपने साथ खींच ले गए। आज तक जो उसके बचपन का मित्र था वो सहसा अनचीन्हा ठसकेदार पाहुना बन उठा। वसंत मामा ने उसके प्रति पिंटू के दौर्बल्य का विवरण न दिया होता तो वो शायद उसके लिए वही पिंटू दा रहता, पर अब वो उसकी उपस्थिति में सहज नहीं हो पा रही थी। कभी वो गृह के अन्य सदस्यों की उपस्थिति भूल उसे किसी क्षुधातुर भिक्षुक की दृष्टि से देखने लगता, कभी अचानक गुमसुम बना न जाने किस दिवा स्वप्न में खो जाता। क्या बात है बेटा, वसंत ने कुछ कड़ी बात कह दी है क्या? अन्नपूर्णा ने पूछा तो चौंका। नहीं बुआ, बहुत थक गया हूँ, वही जेट लैग है शायद। यहाँ का दिन वहाँ की रात बना खींच रहा है, आंखें मुदी जा रही हैं। वसंत तो आज तुझे देखकर बहुत खुश हुआ होगा रे ना पिंटू? देवेंद्र ने पूछा तो फिर उदास हो गया। क्या बात है पिंटू, ऐसे गुमसुम क्यों हो? बाबू अभी भी मुझसे नाराज हैं, आप ही बताइए बुआ, मैं कैसे आता? मेरी नौकरी का सवाल था, पर बाबू तो कुछ सुनने समझने के लिए तैयार ही नहीं है। मैं तो उन्हें इस बार अपने साथ ले जाने आया था। ज़रूर ले जाओ बेटा, इसी बहाने अल्मोड़ा से बाहर उनका पैर तो निकलेगा। तुम्हारी माँ के जाने के बाद एकदम अकेले हो गए हैं, तुम्हारे बच्चों में मन लगा रहेगा। अब बच्चे मेरे पास हैं ही कहाँ? उसने एक लंबी सांस खींचकर कहा। क्यों, हॉस्टल में रख दिया है क्या? नहीं, अपनी माँ के साथ चले गए हैं। लिज ने मुझसे तलाक ले लिया है। बच्चों को छूट दी थी अदालत ने, चाहे तो मेरे पास रहें चाहे अपनी माँ के पास। उन्होंने अपनी माँ को ही चुना।
वहीं पर खड़ी शीला और कालिंदी आश्चर्य से उसे देख रही थी। तुमने ये सब बसंत को बताया पिंटू? देवेंद्र ने पूछा। इसीलिए तो आपके पास आया हूँ, आप ही को तो उन्हें सब कुछ बताना होगा। मुझसे बात करना तो दूर, वे मेरा मुँह ही नहीं देखना चाहते। मैं एकदम अकेला हो गया हूँ अब। उसका कंठ भर आया। पर तुम तो अपने परिवार के साथ बहुत सुखी थे पिंटू, अचानक ये सब कैसे हो गया? अन्नपूर्णा ने पूछा। वहाँ सब कुछ अचानक ही होता है बुआ। मैं जब माँ की बीमारी में नहीं आ पाया और मुझे जेनेवा जाना पड़ा तो लिज ने मुझे वहीं फ़ोन पर बताया था। शायद रूबरू कहने की तो उसे हिम्मत नहीं हुई थी। मुझसे विवाह करने से बहुत पहले वो अपने एक मौसेरे भाई से विवाह करना चाहती थी। उसकी किसी प्लेन क्रैश में मृत्यु का समाचार पा वो विक्षिप्त सी हो गई थी। तभी मेरा परिचय उससे हुआ और फिर हमारा विवाह हो गया। इतने वर्षों बाद रॉबर्ट अचानक लौट आया। दोनों फिर कब मिले, कहाँ मिले, उन्होंने कहाँ यह निर्णय लिया, मुझे कुछ भी पता नहीं चला। इतना उसने अवश्य कहा कि मैं चाहूँ तो अपनी संतान अपने पास रख सकता हूँ, पर मेरे दोनों बेटे मेरे साथ नहीं रहना चाहते। देवेंद्र ने बसंत को सब बातें सूझबूझ से समझाई, पर वो टस से मस नहीं हुआ। नहीं, मैं अल्मोड़ा छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगा, मैं वहीं रहूंगा जहां से उसकी माँ को घाट पहुंचाया था। दूसरे दिन मुंह लटकाए पिंटू कालिंदी के कमरे में अचानक आकर खड़ा हो गया। चढ़ी मेरे साथ चलेगी? तुझसे कुछ ज़रूरी बातें करनी है। कालिंदी का चेहरा फक हो गया। वो कुछ कुछ समझ गई थी कि वो क्या कहना चाहता है। क्यों? बैठो ना पिंटू दा, इतने घबराए क्यों लग रहे हो? कहाँ चलने को कह रहे हो? यहीं कहो ना, घर में कोई नहीं है, सब मंदिर गए हैं। वो कुर्सी खींचकर बैठ गया। उसके प्रशस्त ललाट पर उतनी ठंड में भी पसीना झलक रहा था। बार बार दोनों हाथों को वो कभी जेब में डाल रहा था, कभी कुर्सी के हत्थे पर थपकियां सी दे रहा था। स्पष्ट था कि वो जो बात कहने आया है उसे कहने में उसका साहस साथ नहीं दे रहा है। चुप क्यों हो पिंटू दा, कहो ना। सहसा चीते की भांति उछलकर उसने कालिंदी के दोनों हाथ पकड़ लिए। चढ़ी, जीवन में मैंने एक तुम्ही को चाहा है। मैं नहीं जानता किस क्षण किस कौशल से तुमने मुझे बांध लिया था। मैं कभी एक पल के लिए भी तुम्हें नहीं भूला। कितनी बार मैं तुमसे अपने मन की बात कहने आ आकर लौट गया था चढ़ी, कभी साहस नहीं हुआ। और फिर न जाने कब मेरे इस दुर्बल हृदय को नियति विपत की ओर खींच ले गई। मैंने शायद उस जन्म में कोई घोर पाप किया था जो विधाता ने एक क्षण में मेरे जीवन की समस्त उज्ज्वलता को निस्सीम अंधकार से काला कर दिया। पर यकीन मानो, तुम ही मेरे जीवन का सर्वस्व थी और हमेशा रहोगी। आज वही भीख मांगने आया हूँ, तुम मुझे स्वीकार कर लो। तुम मेरे साथ चलोगी तो बाबू भी मेरे सारे अपराध क्षमा कर देंगे। कालिंदी सिहर उठी। ऐसे अप्रत्याशित प्रस्ताव के लिए वो प्रस्तुत नहीं थी। पिंटू ने अचानक अपने कांपते अधर उसके हाथों पर धर दिए।
कालिंदी का गोरा चेहरा अचानक आरक्त हो उठा, आंखें फैल गईं, कान की लोड़ियों में जैसे किसी ने लौह शलाका छुआ दी, सिर से लेकर पैरों तक बिजली सी कौंध गई। आज तक किसी पुरुष के अधरों ने उसका अंग स्पर्श नहीं किया था। फिर वो चैतन्य हुई। उसके बुद्धि से दीप्त, स्नेह से कोमल, हास्योज्वल प्रशांत चेहरे पर विकार की एक रेखा भी नहीं उभरी। अपना हाथ छुड़ा वो छिटक कर दूर खड़ी हो गई। पागल हो गए हो क्या पिंटू दा? तुम मेरे मित्र थे और हमेशा रहोगे। तुम क्यों भूल रहे हो कि तुम एक पिता हो? भले ही तुम्हारे बेटे तुम्हारे साथ ना रहें, तुम्हारे भी तो कोई कर्तव्य है ना? मेरा कर्तव्य? वो हंसा। उसकी आंखों में उसके मन की चतुर्दिक व्यापक शून्यता तिराई। तुम मेरे बेटों को नहीं जानती। इंटरनेशनल माफिया स्टैंडर्ड की परीक्षा में अब तक दोनों अव्वल उतर आए हैं। दोनों विशुद्ध एगमार्का ड्रग एडिक्ट हैं। बस चले तो अपनी माँ का ही गला रेत दें। इसी से तो वो उनसे मुक्ति पाना चाह रही है। वे ना मरने से डरते हैं ना मारने से। एकदम शास्त्र सम्मत महापुरुष हैं दोनों। अभी अभी मसें फूटी हैं, पर अब तक तीन अबोध बालिकाओं के सर्वनाशकर्ता के रूप में नाम दर्ज करा चुके हैं। वो तो पुलिस को प्रमाण नहीं मिला, इसी से छुट्टे सांड से घूम रहे हैं। सड़ जाने पर कभी कभी अपने प्राण बचाने अपनी भुजा काटनी पड़ती है कालिंदी, और मैं अपनी दोनों भुजाओं को काट कर दूर फेंक चुका हूँ। अब मैं रोग मुक्त हूँ, इसी से तुम्हारे पास बड़ी आशा लेकर आया हूँ। कालिंदी के उस जटिल प्रश्न का उत्तर देने की समस्या का समाधान सहसा अन्नपूर्णा ने ही कर दिया। हाथ में पूजा की थाली लिए वो पर्दा खोलकर खड़ी हो गई। वाह, बड़े अच्छे वक्त आया रे पिंटू, ले प्रसाद खा, थोड़ा वसंत के लिए भी ले जाना। सक पका कर पिंटू उठ गया। बताशा मुंह में डालकर वो जानने को उद्यत हुआ तो शीला आ गई। कहाँ जा रहा है पिंटू? बैठ, गरम गरम जलेबी लाई हूँ, खा कर जाना। नहीं चाची, बाबू अकेले हैं, फिर आऊँगा, कहकर वो तेजी से निकल गया। कालिंदी का उत्तर ना पाकर भी वो समझ गया था कि उसका प्रस्ताव उसे कभी मान्य नहीं हो सकता। यही नहीं, उसके दुस्साहस को वो अब कभी क्षमा नहीं करेगी। क्षणिक आवेश में आकर वो भी कैसी मूर्खता कर बैठा था। दो सयाने बेटों का बाप होकर कैसे सोच लिया उसने कि उससे बारह वर्ष छोटी वैभव संपन्ना कालिंदी उसका प्रस्ताव सुनते ही टप से आकर उसकी गृहस्थी के भग्न खंडहर को संभाल लेगी। पर नित्य की भांति वो वसंत मामा को देखने आई तो उसके आनंदी चेहरे पर नित्य की उत्फुल्लता थी। क्यों मामा, क्या अब भी पिंटू दा से तुम्हारी कुट्टी चल रही है? यह तो तुम्हारा बड़ा अन्याय है मामा। उसने हंसकर वसंत का हाथ थामा तो पिंटू की छाती पर धरा भारी पत्थर हट गया। मेरा अन्याय? और तू कह रही है ये? वसंत मामा उत्तेजना से हाँफने लगे। तूने तो उसकी माँ की वो हालत देखी है चढ़ी। ऊर्ध्व श्वास चलने पर भी उसकी आंख दरवाजे पर ही टिकी थी। शायद उसका एक कपूत आ ही जाए, पर इसकी चुटिया पकड़कर तो फिरंगिन बैठी थी, आता कैसे?
छी मामा, भूल भी जाइए अब, आप ही को तो देखने बेचारा इतनी दूर से आया है। मुझे देखने? वसंत उचक कर बैठ गए और उग्र दृष्टि से पुत्र को भस्म कर बोले, ये मुझे नहीं देखने आया है, तुझे देखने आया है चढ़ी, तुझे। मूर्ख, अहमक, गर्दभ, इसने सोचा उस फिरंगी ने लात मार दी तो क्या हुआ, तुझे मना लेगा। जरा पूछ इससे, किसी गढ़े में भी सूरत देखी है इसने अपनी? मुझसे इसने कहा तो मैंने कहा था खबरदार जो ये बात कभी चढ़ी के सामने जबान पर लाया, वो देवी है, साक्षात जगदम्बा, उसके मंदिर में अपने विलायती बूट पहनकर जाएगा रे मूर्ख, भस्म कर देगी तुझे। एक पल को कालिंदी का चेहरा लाल पड़ गया। उत्तेजना से हांफते कांपते वसंत मामा को उसने फिर बड़े यत्न से तकिया पर लिटा दिया। मैं कुछ क्या गलत कह रहा हूँ चढ़ी? आखिरी बार उसकी माँ ने मुझसे कहा था, मेरे नज़दीक आओ, मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, सारे शरीर में चींटियाँ चल रही हैं। मैं समझ गया कि वो जा रही है। मैंने उसका सिर अपनी गोद में रख कर कहा था, राम का नाम ले पिंटू की ईजा, कह ओम नमो वासुदेवाय नमो वासुदेवाय। पर वो कहने लगी, पिंटू पिंटू, वही नाम लेकर उसकी आंखें पलटी थीं। कैसे भूल सकता हूँ उस घड़ी को, कैसे क्षमा कर दूँ इसे? उनके पिचके गालों पर आंसू की बूंदें गिर गिर कर कालिंदी के हाथों को भिगो सी गईं। अब आप चुपचाप सो जाइए वसंत मामा। नहीं, मुझे मत फुसला, मैं जानता हूँ इस मूर्ख ने मेरे मना करने पर भी तेरे सामने अपना बेहुदा प्रस्ताव रख दिया है। मैं तुमसे अपने इस अपदार्थ बेटे की ओर से माफ़ी मांगता हूँ चढ़ी, इसे माफ़ कर दे, उस फिरंगिन ने इसका दिमाग बौरा दिया है। कैसी बात कर रहे हैं आप? कालिंदी उनका सिर सहलाने लगी। गलती किससे नहीं होती? आप क्या सोचते हैं अपने समाज की कुंडली मिलाकर की गई शादियां भी क्या हमेशा सुखी ही होती हैं? फिर अचानक द्वार पर खड़े पिंटू के चेहरे पर दृष्टि पड़ते ही वो चुप हो गई। क्या निकल गया था उसके मुंह से? कहीं वो उसकी उस उक्ति को स्वयं उसी के दुर्भाग्य की भूमिका न समझ बैठे। उसका अधूरा विवाह भी तो अपने ही समाज में स्थिर हुआ था। चलिए अब हाथ मिलाइए अपने बेटे से, सारा गुस्सा थूक डालिए। वो उठी और हाथ पकड़कर उसने उसे वसंत के पैरों के पास बिठा लिया। लो पिंटू दा, अब अपने हाथों से इन्हें सूप पिलाओ, मैं भी देखती हूँ कैसे नहीं पीते। फिर उसने धीरे से उन्हें उठा तकिए का सहारा देकर बिठा दिया और आज्ञाकारी बालक की भांति पिंटू के हाथ से सूप पीने लगे। पिंटू और चढ़ी के बीच फिर वो अप्रिय प्रसंग पिंटू के जाने के दिन तक नहीं उठा। देवेंद्र ने समझा बुझाकर वसंत मामा को पुत्र के साथ विदेश जाने के लिए मना ही लिया था। वहाँ एक से एक मृत्युंजयी दवाएं हैं वसंत। फिर सबसे बड़ी बात, तुम्हारे बेटे ने बहुत गहरी चोट खाई है, उसका वहाँ अकेले रहना ठीक नहीं है। कभी ऐसी ही चोट का दुख भूलने उसका पैर फिसल सकता है। क्या तुम चाहोगे कि वो अपना अकेलापन भुलाने शराब में डूब अपना जीवन ही नष्ट कर ले? थोड़ा घूम फिर आओ, मन ना लगे तो लौट आना, हम तो हैं ही।
जानता हूँ रे देवी, मेरी मिट्टी वहीं बदी है, मैं अब कभी नहीं लौट पाऊंगा। जाने के दिन वे मामा को पकड़कर रोने लगे थे। कालिंदी ने उनके पैर छुए तो बड़ी देर तक उसके सिर पर हाथ धर न जाने कितने अनुच्चारित आशीर्वादों से उसे स्नात कर गए। पिंटू ने एक बार उसके पास आकर कुछ कहने की चेष्टा की, फिर केवल हाथ मिलाकर बिना कुछ कहे बहुत कुछ कह गया। देवेंद्र ने मुंह से तो कुछ नहीं कहा, पर कालिंदी समझ गई कि पहले एक और फिर दूसरे बाल सखा का बिछोह उन्हें दुर्वह लगने लगा है। नहीं, अब वो अभी दिल्ली नहीं जाएगी, मामा को अकेला नहीं छोड़ेगी, जाएगी तो उन्हें भी साथ ले जाएगी। दिन नीरस गति से बहे जा रहे थे। देवेंद्र को एक प्रकार से घसीट कर ही वो घूमने ले जाती थी। वसंत मामा के जाने के बाद शतरंज खेलने वाला ही कोई नहीं रहा। कभी कभी खाना लेकर बैठी मामी भी झुंझला उठती, एक तुम हो निठल्ले, दूसरे तुम्हारे बसंत, ना काम ना धंधा, पूरे पहाड़िए हो गए हो। कभी कभी जी में आता है रिचड़ी, इनके वजीर प्यादे फर्जी सब उठाकर कोसी में बहाऊं, ना खाने की सुध ना पीने की। आज वही वजीर प्यादे स्वयं ही विलुप्त हो गए थे। एक बात कहूँ मामा? एक दिन वो मामा के सिर में तेल ठोंकती पूछ बैठी थी। बोल, क्या कहना है? उसके सुकोमल हाथों की थपकियों से देवेंद्र की आंखें मुदी जा रही थीं। अगले हफ्ते तो मुझे जाना ही पड़ेगा, आप सब भी मेरे साथ क्यों नहीं चलते? मुझे भी अच्छा लगेगा और आप सबको भी कुछ बदलाव तो होगा। जब से यहाँ आए हैं अपने को थका लिया है आपने। मामी भी बेचारी यहाँ उबने लगी हैं। पगली कहीं की, हमने दिल्ली जाने के लिए यहाँ मकान बनवाया है क्या? फिर तू ही तो कह रही थी एकदम बियाबान जंगल में तेरा फ्लैट है, तेरा तो दिन रात काम में निकल जाएगा, हम क्या करेंगे वहाँ? बियाबान आबाद भी तो हो सकता है मामा, मैं तो पाँच बजे आ ही जाती हूँ। शनिचर इतवार की छुट्टी रहती है और सोम मंगल को मेरी नाइट ड्यूटी रहती है। फिर रोज़ एक नया पाकिस्तानी सीरियल ले आया करूँगी। अम्मा मामी को पाकिस्तानी सीरियल मिल जाए तो वे रेगिस्तान में भी रह सकती हैं, क्यों है ना मामी? अंत तक उसने देवेंद्र शीला को साथ चलने के लिए मना ही लिया था। एक अम्मा ही टस से मस नहीं हुई। तुम दोनों चले जाओ देवी, मैं घर कैसे छोड़ सकती हूँ? देख तो रहे हो ना अल्मोड़ा, अब क्या वो अल्मोड़ा रह गया है? दिन दहाड़े यहाँ ताले टूटने लगे हैं। जाने की पूरी तैयारी कर वो मामी के साथ संध्या को मंदिर में दिया जलाकर लौटी तो रास्ते में वर्षा की बूंदें गिरने लगीं। जब घर से चली थी तो नीला आकाश एकदम स्वच्छ निर्मल था, दूर दूर तक बादल का एक टुकड़ा भी नहीं था। फिर देखते ही देखते सूर्यास्त से पहले घटाघोप अंधकार छा गया। पहाड़ की वर्षा का क्या कोई ठिकाना रहता है? मैंने ही भूल की जो छतरी नहीं रखी। अब जल्दी जल्दी चल, पानी तेज गिरने लगा है। शीला तेज कदमों से चलने लगी।
अम्मा ने ही द्वार खोला। न जाने कैसा उतरा चेहरा लग रहा था अम्मा का। भीतर मेहमान बैठे हैं, उसने धीमे स्वर में फुसफुसा कर कहा, तुम्हारे कपड़े भीगे हैं, मैं पिछवाड़े का दरवाज़ा खोल देती हूँ, वहीं से आ जाओ। पर उसकी फुसफुसाहट को कालिंदी शायद सुन नहीं पाई थी, वो भीगे कपड़ों में भीतर चली गई। लाल रेशमी साड़ी की एक एक भांज उसके शरीर से चिपक गई थी। एक हाथ से साड़ी को ऊंचा उठाने से उसकी बताशे सी गोरी पिंडली भीग कर और भी सफ़ेद लग रही थी। ललाट का लंबा लाल टीका पानी से वो सुभग नासिका पर फैल गया था। एकदम रक्तवर्णी वो रूप देखकर वो अनचीन्हा सुदर्शन अतिथि अचकचा कर उठ गया और हाथ जोड़े विमुग्ध दृष्टि से उसे देखता ही रह गया। मामा के साथ ये कौन बैठा है? कहीं से देखा है अवश्य। फिर सहसा सिर से पैर तक बिजली सी कौंध गई। वो थाली लिए ही तीर सी अपने कमरे में चली गई। उसने ठीक ही पहचाना था। चढ़ी बेटी कपड़े बदल कर जरा बाहर आना। मामा ने पुकारा तो उसका कलेजा कांप उठा। ये कैसे आ गया यहाँ? फिर धीरे धीरे उसका भय भयंकर क्रोध में परिणत हो गया। मामा ने कैसे उसे अपने घर में घुसने दिया? क्या उस दारुण अपमान को भूल गए थे मामा? वो फिर तमक कर भीगे कपड़ों में ही बाहर चली गई और फिर बिना मामा की ओर देखे मूर्तिवत खड़ी रह गई। अन्नपूर्णा और शीला ने एक साथ कहा, कपड़े बदल कर आ चढ़ी, ठंड लगेगी। कहीं जोर से बिजली गिरी और साथ ही पूरे शहर की बिजली चली गई। मंजली मोमबत्ती जलाला, चढ़ी तू जाकर कपड़े क्यों नहीं बदलती? इस बार अन्ना का स्वर झुंझलाहट से तीखा हो गया। डॉक्टर जोशी आए हैं बेटी। मामा का स्वर एकदम शांत था। फिर वे उस अतिथि की ओर मुड़े। पर बेटा, तुमने आने से पहले हमें खबर कर दी होती? की थी। कैसी कठोर भारी आवाज़ थी, जैसे किसी ने कोरे इटैलियन का थान फाड़ा हो। मैंने एक नहीं तीन तीन चिट्ठियां लिखी थी इन्हें, पूछिए इनसे। क्यों चढ़ी, क्या तुझे नहीं मिली? मिली थी, पर मैंने बिना पढ़े ही फाड़ कर फेंक दी थी। स्वर में ऐसी कड़क थी कि पाहुना भी सहम गया। मुझे डैडी की बरसी करने हरिद्वार आना था, सोचा उस दिन जो गलतफहमी आप लोगों को हुई थी उसे भी लगे हाथों सुलझा जाऊं। अरे क्या जोशी जी नहीं रहे? कब? मामा ने उद्विग्न स्वर में पूछा। वो कुछ उत्तर देता इससे पूर्व ही कालिंदी के क्रोध की उत्तुंग तरंगें उसकी जिह्वा पर फिसल गईं। अब भी समझ में नहीं आया मामा। कालिंदी का व्यंग मिश्रित स्वर क्रोध से कांप रहा था। मोमबत्ती के क्षीण आलोक में उसका विवर्ण चेहरा और भी कमनीय लग रहा था। आज तक इनके डैडी थे, इसी से आने की हिम्मत नहीं हुई। अब नहीं रहे तो शायद दहेज की रकम में दयावश कुछ कटौती कर हम पर कृपा करने पधारे हैं ये।
इस बार तिलमिला कर वो खड़ा हो गया। गोरा रंग क्रोध से तमतमा कर रक्तवर्णी हो उठा। विदेशी ट्वीड के आकर्षक कोट में उभर उसके सतर चौड़े कंधे तन गए। जी नहीं, मैं कोई प्रस्ताव लेकर नहीं आया हूँ। क्रोध से कांपते हाथ जेब में डालकर उसने एक बंद लिफाफा निकाल बड़ी अभद्रता से देवेंद्र के पैरों पर पटक दिया। मैं डैडी की आपसे वसूली गई ये रकम लौटाने ही यहाँ आया था, व्यर्थ की बकवास सुन अपमानित होने नहीं। सोचा था उनकी बरसी से पहले उनके एक कर्ज को चुकाकर ही लौटूंगा, जिससे उनकी आत्मा को शांति मिले। सोचा था कि यही पितृऋण चुकाकर आप सबसे उस अपराध के लिए क्षमा मांग लूँगा जो मैंने कभी किया ही नहीं था। डैडी के वार्षिक श्राद्ध से पहले आपका यह कर्ज नहीं चुकाता तो मैं शांति से उनका पिंड नहीं दे पाता। बैठो बेटा, खड़े क्यों हो? आ चढ़ी तू भी बैठ, इनकी बात तो सुन ले। पर वो उसी अड़ियल भंगिमा में खड़ी रही। यकीन मानिए, मुझे कुछ भी पता नहीं था कि डैडी ने आपसे ऐसी कोई बेहूदी मांग भी की है। फिर उसने निर्भीक निर्दोष दृष्टि कालिंदी की ओर उठाकर कहा, आप चिंता न करें डॉक्टर पंत, मैं ना आपको अपमानित करने आया हूँ, ना ये कहने कि आप मुझे स्वीकार करें। मैं हरिद्वार से सीधा दिल्ली जाकर उसी रात की फ़्लाइट से चला जाऊँगा और विश्वास करिए आप फिर मुझे कभी नहीं देखेंगी। इस बार वो हंसा। क्षण भर पूर्व की उत्तेजना, क्रोध की मनहूस छाया चेहरे से हटते ही वो अपनी कंदर्प कांति से अन्नपूर्णा को मुग्ध कर गया। उसकी आंखें छलक उठीं। कालिंदी उसी की कोख से जन्मी थी, पर उसके जी में आ रहा था वो मुंह फुलाए अशिष्टता से खड़ी अपनी इस नकचढ़ी बेटी की गर्दन पकड़ उस विष्णु स्वरूप जमाता के चरणों में डाल दे। मुझे अब आज्ञा दें, मैं चलूं। वो उठ गया। हड़बड़ा कर देवेंद्र भी उसके साथ उठ गए। ऐसे कैसे जा सकते हो बेटा, और फिर ऐसे बादल पानी में कहाँ जाओगे? दीदी चाय बन गई? वहाँ चाय चढ़ाई किसने थी? नहीं, आप मेरी चिंता न करें, चाय तो किसी होटल में भी मिल जाएगी। उसके स्वर की कड़वाहट तीखी छुरी के फाल सी अन्नपूर्णा के कलेजे में धंस गई। बिजली शायद रूठे अतिथि की विदा के लिए ही रुकी थी। पूरा कमरा जगमगा उठा। इस बार उसने कालिंदी को निर्भीक होकर देखा। मन की बात तो कह ही चुका था, अब कैसा डर और कैसी झिझक। वही दंभ, वही अकड़ और खड़ी होने की वही अहम दीप्त भंगिमा। उसने अब तक अनेक विदेशी सुंदरियों को देखा था, किंतु उस सौंदर्य में और इस सौंदर्य में कितना अंतर था। एक धधकते सूर्य का ज्योतिपुंज, दूसरा अमृत वृष्टि करता शरद पूर्णिमा का स्निग्ध पूर्ण चंद्र। पर विधाता ने इस सौंदर्य में क्या तेज का अंश कुछ अधिक ही मिला दिया था। इस चेहरे में बुद्धि की दीप्ति थी, क्षमा का औदार्य नहीं, स्थैर्य था पर धैर्य नहीं।
मैं चलूं? कह उसने बड़ी विनम्रता से झुककर हाथ जोड़े और पलक झपकते ही स्वयं द्वार खोल कर निकल गया। अन्नपूर्णा एक बार बाहर जाने को उद्यत हुई, फिर पुत्री के गंभीर चेहरे को देखते ही ठिठक गई। देवेंद्र हाथ पर हाथ धरे जैसे बैठे थे वैसे ही बैठे रह गए। एक शीला के कठोर स्वर ने सबको एक साथ चौंका दिया। सबको लकवा मार गया है क्या? रोकते क्यों नहीं उसे? ये तूने ठीक नहीं किया चढ़ी। उस बेचारे को जब कुछ पता ही नहीं था तो उसमें उसका क्या दोष? अभी दूर नहीं गया होगा। छाता उठाकर जाओ जल्दी, उठते क्यों नहीं? नहीं, कोई नहीं जाएगा। चढ़ी बिफरी शेरनी सी ही गरजी थी। पर शीला ने पति को जबरदस्ती छाता लेकर रूठे अतिथि को मनाने भेज ही दिया। कितनी देर तक यहाँ वहाँ भटक कर भी देवेंद्र उसे नहीं ढूंढ पाए। रात भर की मूसलाधार वर्षा ने फिर दूसरे दिन पूरा जनजीवन ही छिन्न भिन्न कर दिया। मोटर मार्ग को गिरी चट्टानों के नैसर्गिक अवरोध ने अचल बना दिया था। लगातार तीन दिन तक धुआंधार वर्षा होती रही। चौथे दिन कालिंदी अकेले ही दिल्ली चली गई। सहसा आ टपके उस अनचाहे पाहुने ने पूरे घर का ही मूड बिगाड़ कर रख दिया था। ना अम्मा ही ढंग से बात कर रही थी, ना मामी। मामी से भी उसकी बोलचाल हाँ हूँ तक ही सीमित रह गई थी। वो स्वयं दिल्ली लौटने को छटपटा रही थी, पर जब पहुंची और महीनों से बंद फ्लैट में जमा धूल गर्द का अंबार देखा तो हाथ पैर फूल गए। इतने दिनों अम्मा मामी ने उसे घर का एक काम भी नहीं करने दिया था। कैसे करेगी अब ये सब? सूटकेस किनारे पटक कर वो अनबिछे पलंग पर पसर गई थी। थकान से अंग अंग टूट रहा था। लग रहा था वो ऐसी बेहोशी में डूबी जा रही है जो शायद कभी नहीं टूटेगी। जीवन की धारा चलते चलते अपने जो चिन्ह कुछ ही दिनों में छोड़ गई थी, वे अब पके फोड़े की टीस से चुभने लगे थे। बार बार उसे क्यों उस तमतमाए चेहरे की स्मृति ऐसे विह्वल कर रही थी? क्या सचमुच उसने अकारण ही घर आए अतिथि का अपमान किया था? हो सकता है वो सच ही बोल रहा हो और उन पत्रों में जिन्हें उसने बिना पढ़े फाड़ कर फेंक दिया था, उसने अपने निर्दोष होने की ही बात बार बार लिखी हो। आज ये आत्मग्लानि उसे इतना खिन्न बना गई थी, पर उस दिन क्यों वो उसे नहीं रोक पाई? और यदि वो आज भी उससे उतनी ही घृणा करती है तो क्यों ऐसी उद्याम व्याकुलता उसे विह्वल कर रही है? इन सब प्रश्नों का उत्तर उसके पास आज नहीं था। दूसरे दिन भी वो काम पर नहीं गई। नौकरानी उसके कमरे की बत्ती जली देख बिना बुलाए आकर सब काम कर गई थी। खाना बनाकर रख दूँ मिस साहब? उसने पूछा था। नहीं, मुझे भूख नहीं है, एक प्याला चाय बनाकर रख दो। चाय की ट्रे पर ही उसके नाम आई तीन चिट्ठियां रख कर वो चली गई। दो चिट्ठियां दवाओं की किसी फर्म की थी, तीसरी के अक्षर उसने पहचान लिए। आज पहली बार उसने उस चिट्ठी को बिना पढ़े नहीं फाड़ा। डॉक्टर पंत, क्षमा करें, आपसे मिलने के बाद और किसी संबोधन की गुंजाइश अब हमारे बीच नहीं रह गई है। आशा है इसे आप बिना पढ़े नहीं फाड़ेंगी। मैं आपसे अपने मृत पिता की शपथ लेकर कहता हूँ।
डैडी के व्यवहार ने उस दिन मुझे आपसे भी अधिक आहत किया था। मुझे कुछ भी पता नहीं था, बस डैडी ने इतना ही लिखा था कि उन्होंने मेरा रिश्ता कुमाऊं की एक सुयोग सुरुचि संपन्ना सुंदरी डॉक्टर से तय किया है। मुझे कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए। साथ में आपका चित्र भी था। मैंने चापलूसी न कभी की न कर रहा हूँ, पर आपका चित्र देखकर संसार के किसी भी पुरुष को कभी आपत्ति नहीं हो सकती, ये मैं दावे के साथ कह सकता हूँ। आपसे इतना ही कहना चाहता हूँ कि मुझसे घृणा न करें, मैंने कभी किसी के साथ अन्याय नहीं किया है। एक बात आपको बताना चाहता हूँ, बहुत पहले एक बार अपनी माँ के साथ नदी का जल भर घर ले जाने लगा तो मेरी माँ ने मेरे हाथ से शीशी छीन पूरा पानी नदी में ही उलट दिया था। मूर्ख कहीं का, ये क्या गंगा जल है जो गंगा जली में भर कर ले जा रहा है? गोमती कुंवारी नदी है, इन्हें कोई घर नहीं ले जा सकता। आज लग रहा है जीवन में दूसरी बार माँ के अदृश्य हाथ ने मेरे हाथ से गोमती का जल छीन फिर गोमती में ही उलट दिया है और मेरे कान में कह रही हैं, गोमती कुंवारी नदी है, इन्हें कोई घर नहीं ले जा सकता। पत्र के नीचे न कोई नाम था न पता, सिर्फ लिफाफे पर हरिद्वार की मोहर थी। न जाने कितनी बार उसने उस पत्र को पढ़ा, फिर सहेज कर सिरहाने रख दिया। अंधेरे कमरे में वो चुपचाप पड़ी थी। कमरे का खाली गूंगापन किसी खंडहर में व्यर्थ चक्कर काट रहे चमगादड़ सा ही सन्ना रहा था। सरोज के साथ उस अंधेरी गुहा गह्वर में बैठे सिद्ध की अंगारे सी दहकती आंखों की स्मृति उसे उस एकांत में रह रहकर त्रस्त कर रही थी। और तू, तुझे भी तेरा पति छोड़ गया है? अचानक सिद्ध की क्रुद्ध गर्जना उसके कानों में बजने लगी। एक गहरी उदासी, एक अव्यक्त वेदना ने उसकी सूनी निराशा को ढक दिया। अपने भीतर के सत्य को पहचान कर भी वो क्यों स्वीकार करने का साहस नहीं जुटा पा रही थी? उसे लगा उसके जीवन में अब कुछ भी नहीं बचा। सरोज में ये साहस था, उसमें अपने हृदय के सत्य को पहचान अकुंठित स्वर में मन की बात कहने की शक्ति थी, पर वो बुजदिल थी, कायर, निष्क्रिय। नियत ने कैसी असाध्य गांठ में उसके जीवन को बांध कर रख दिया था। जिस व्यक्ति को उसने कुत्ते की भांति दुरदुरा कर भगा दिया था, उसे क्या चेष्टा करने पर भी वो पुचकार कर बुला पाएगी? आज क्यों फिर उसी के लिए वो ऐसी व्याकुल होकर छटपटा रही थी? सिद्ध का वो प्रलाप उसके कानों में रह रहकर बज रहा था। सात धारों की सांकरी करे, सिटौले को पंख करे, जो बैरी करे सो बैरी मरे। पर क्या वो बैरी था? नहीं, उस व्यक्ति में तो वो किसी बैरी घमंडी धनलोलुप को नहीं देख पा रही थी। उसके अशांत चित्त में एक प्रबल आवेग उद्वेलित हो उठा। परम मुग्ध दृष्टि से उसे एकटक देखता वो सहसा सेहरा उठाए जैसे उसके सामने खड़ा हो गया था। सारी पृथ्वी को पूंजीभूत वेदना उन शरबती आंखों में एक बार फिर तिरने लगी थी। तभी किसी ने घंटी बजाई। इतनी रात को कौन हो सकता था? कहीं उसे अकेली देख कोई चोर उचक्का तो नहीं घुस आया? एक पल को झिझकी, फिर घंटी बजी। कौन? उसने कड़े स्वर में पूछा। मैं हूँ, चढ़ी दरवाज़ा खोल। माँ का स्वर सुनते ही उसने लपक कर द्वार खोल दिया।
ऐसे अकेली? तब क्या बिना किसी को बताए अम्मा भाग आई थी? क्या किसी दैवी शक्ति ने ही पुत्री की दुर्भय वेदना उस तक पहुंचा दी थी? अम्मा तुम? वो माँ से लिपट गई। हाँ चढ़ी, तेरे मामा मामी के नाम एक चिट्ठी छोड़कर नाइट बस से ही चली आई। मन बहुत घबरा रहा था। देवी को बताती तो क्या मुझे अकेली आने देता? और फिर मैं अकेली ही आना चाह रही थी। पर तुम ऐसे अकेली क्यों आ गई अम्मा? आना ही था तो मेरे साथ क्यों नहीं चली आई? बिना कुछ कहे अन्नपूर्णा ने बड़े दुलार से अपने दोनों हाथों में पुत्री का पीला चेहरा भर लिया था। मैं अकेली ही आना चाह रही थी चढ़ी। तेरे मामा मामी के साथ आती तो शायद मन की बात निसंकोच नहीं कह पाती। मैं तुझे कोई उपदेश देने या डांटने फटकारने इतनी दूर नहीं आई हूँ चेली। वो अधिकार तो मैं बहुत पहले ही तेरे मामा मामी को सौंप चुकी हूँ, पर कुछ बातें ऐसी भी होती हैं चढ़ी जो एक माँ ही अपनी बेटी से कह सकती है। अपने अंतर्मन की सच्ची निर्भीक चेतावनी, और माँ का मन कभी झूठी राय नहीं देता। कालिंदी आश्चर्य से माँ को देख रही थी। माँ का यह रूप तो उसने पहले कभी नहीं देखा। दर्पण सी स्वच्छ चमकती आंखें, स्फटिक सी गौरवर्णी त्वचा के भीतर से झलक रहा अद्भुत तेज, ममता से खिली हुई दिव्य मुस्कान। मैं कभी कह नहीं पाई, पर मुझे हमेशा लगता था कि डॉक्टरी की पढ़ाई ने तेरे मन को सूक्ष्म बना दिया है। तेरा प्रबल स्वतंत्रता बोध, तेरी एकाग्र ज्ञान निष्ठा तुझे धीरे धीरे स्वाभाविक जीवन धारा से काटती जा रही है। तू कभी झुकना नहीं सीख पाएगी। जहाँ बैर की प्रबल भावना होती है वहाँ फिर प्रेम नहीं रहता, और जहाँ प्रेम नहीं रहता वहाँ फिर सहज सृष्टि भी नहीं रह सकती। मैं आज तुझसे एकांत में यही कहने आई हूँ चढ़ी, कभी किसी जिद में कोई प्रण नहीं कर बैठना। मैंने यही भूल की थी और मेरे मायके के मिथ्या दम्भ ने ही शायद मुझे ससुराल के प्रति उदासीन कर दिया। मनुष्य तो पशु को भी साध सकता है, सर्कस के शेर भालुओं को नहीं देखा? मैं चाहती तो क्या तेरे पिता को, खैर छोड़ उन बातों को, पर इतना तुझसे कह दूं बेटी, संसार की कोई भी स्त्री मायके के सहस्र सुख भोगने पर भी एक दिन ऊबने लगती है। अपनी शक्ति, अपनी सामर्थ्य ही उसको डंग देने लगती है। जो भी कदम उठाएगी सोच समझ कर उठाना, अपने अहंकार को अपना शत्रु मत बनने देना चढ़ी। माँ और बेटी फिर बड़ी देर तक बिना कुछ कहे चुपचाप बैठी रहीं। न पुत्री ने कुछ कैफियत दी, न माँ ने मांगी। रात को जिद करके ही अन्नपूर्णा ने उसे अपने साथ लाए नाश्तेदान से जबरदस्ती खाना खिलाया। कालिंदी के पास ही तख्त लगाकर वो लेट गई। उसने जो कहना था वो कह चुकी थी। मन एकाएक फूल सा हल्का हो गया था, पर फिर भी न बगल में लेटी कालिंदी की आंखों में नींद थी न उसकी। फिर न जाने कब उसकी आंखें लग गई। चौंक कर जगी तो देखा कालिंदी गहरी नींद में सो रही है। चतुर्दशी की धौत चंद्रिका खिड़की के जंगलों से रेंगती कालिंदी के चेहरे पर पड़ रही थी। कैसी असहाय निरीह लग रही थी वो, जैसे कभी कभी थक कर स्कूल से लौट वो अपनी यूनिफॉर्म में ही जूते मोजे सहित बिस्तर पर सो जाती थी।
अन्नपूर्णा ही फिर धीरे धीरे उसके जूते मोजे उतार रजाई से उसे ढककर यत्न से सुला जाती थी। आज भी उसने नीचे गिरी चादर से उसे उसी यत्न से ढांक दिया, ठीक जैसे घोंसले में सो रही नन्ही चिड़ैया ऐसी चढ़ी जिसके नए नए उगे डैनों में अभी उड़ने की शक्ति का संचार भी नहीं हुआ हो। वो दबे पैरों से उठकर खुली खिड़की के पास खड़ी हो गई। भोर होने में अभी बहुत देर थी। फिर न जाने किस प्रेरणा से उसके दोनों हाथ जुड़ स्वयं उसके ललाट से लग गए। वही विस्मृत छवि इतने वर्षों के पश्चात आंखों के सामने जैसे प्रत्यक्ष खड़ी हो गई। तीखी नाक पर चमकते श्वेत बिंदु, सामने धधकती धूनी, उलझे बिखरे केश, तिर्यक अधरों से सामान्य झलकता गजदंत और किसी जागृत यक्षिणी का सा तेजों में दमकता चेहरा। तुम जहाँ भी हो माई, मेरी पुत्री की रक्षा करो, मेरी ललाट लिपि उसके ललाट में मत उतारो माई। उसकी आंखों से झरझर आंसू बहते जा रहे थे। होंठ काट कर वो सिसकियों को प्राणांतक चेष्टा से कंठ में घुटक रही थी, कहीं शब्द सुनकर चढ़ी न जग जाए। कालिंदी घोर निद्रा में निमग्न होकर निश्चेष्ट पड़ी थी। न जाने कब तक अन्नपूर्णा जुड़े हाथ ललाट से लगाए खड़ी ही रही। ठंडी हवा के झोंके ने सहसा उसकी मुदी पलकों को स्पर्श किया। उसे लगा लाल लाल आंखें कपाल में चढ़ाए वही सिद्धनी उसके पास आकर बैठ होठों ही होठों में बुदबुदा रही है। यसो विधिया सिखी, पताल की नागड़ी मारो, आकाश की डंकणी, भुतड़ी पिसाचनी, संकणी से तानी मसानी, चौबाटों की धूल, चेहाने का कोयला, चलो छो भगी वाना। अभी आप सुन रहे थे गौरा पंत शिवानी जी का लिखा हुआ उनका प्रसिद्ध उपन्यास कालिंदी, जिसको सात भागों में पढ़कर पूरा किया। आशा है उपन्यास आपको पसंद आया होगा। अपने विचार कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। अगर आपको मेरी प्रस्तुति और मेरे चैनल की संकलित कहानियाँ और उपन्यास पसंद हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। फिर मिलेंगे। आपका समय शुभ हो, मंगलमय हो।